दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आज के ताजा मौसम समाचार की इस वीडियो में। दोस्तों भारतीय मौसम विज्ञान विभाग डिपार्टमेंट ने मौसम के भयंकर रूप के चलते कई राज्यों में चेतावनी जारी कर, साथ ही कई राज्यों में रेड अलर्ट की घोषणा भी कर दी गई है। दोस्तों देश भर के कई राज्यों में खतरनाक मूसलाधार भारी बारिश, भयंकर आंधी तूफान और भारी बर्फबारी के साथ बड़े बड़े ओले गिरने से कई राज्यों में बेहद भयंकर और खराब स्थिति बन सकती है। वहीं दोस्तों देश के कई हिस्सों में शीतलहर चलने की भी चेतावनी जारी कर दी गई है। तो दोस्तों अगर आप भी भारत के किसी भी राज्य, गांव या जिला में रहते हैं तो इस खबर को बिना भगाए एकदम आखिर तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक भी कर दे और नीचे कमेंट करके अपने राज्य, अपने गांव का नाम जरूर लिखे ताकि आपके राज्य, जिला और गांव से जुड़े ताजा मौसम समाचार हम आपको लाकर देते रहे। दोस्तों भारतीय मौसम विभाग ने जारी चेतावनी, देश के कई राज्यों में आंधी तूफान को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। फिर बदलेगा मौसम का मिजाज, छह मार्च तक रहे सावधान। अभी अभी तेज आंधी तूफान के साथ बारिश का दौर शुरू हो चुका। अगले कुछ ही घंटे में कई राज्यों में भारी बारिश के साथ तूफान, कहां कहां पर चेतावनी जारी की गई, चलिए जानते हैं। मध्य प्रदेश, यूपी, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, झारखंड समेत देश के कई राज्यों में ओले गिरने, भारी बारिश को लेकर चेतावनी जारी। उत्तर भारत में शुक्रवार से ही मौसम में बदलाव हुआ है। पंजाब, राजस्थान और हिमाचल प्रदेश में कुछ जगहों पर बारिश हो रही है। हिमाचल में अटल टनल, रोहतांग सहित ऊंचे क्षेत्रों में भारी बारिश के साथ बर्फबारी शुरू हो चुकी है। मौसम विभाग ने कहा कि पश्चिम विक्षोभ का असर उत्तर व मध्य भारत में अगले पांच दिन तक रहेगा। मध्य प्रदेश में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया। ग्वालियर, उज्जैन सहित 22 जिलों में चेतावनी जारी की गई है। यूपी के 25 जिलों में आज गरज चमक के साथ तेज बारिश की संभावना है। 40 किमी प्रति घंटे की रफ्तार से तेज तूफान आएगा। राजस्थान में देर रात से मौसम बदल गया है। जैसलमेर, बाड़मेर, श्री गंगानगर, जोधपुर के अलावा हनुमानगढ़, श्री गंगानगर के कई हिस्सों में तेज बारिश की आशंका है। पंजाब, हरियाणा व चंडीगढ़ में आज और कल तेज आंधी तूफान के साथ भारी बारिश की आशंका को देखते हुए भारतीय मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो अगले तीन दिनों तक लगातार बारिश का दौर जारी होगा। आने वाले तीन दिनों के दौरान असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा में लगातार बारिश की संभावना है। कई जगहों पर मौसम विभाग ने 30 से 40 किमी प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी तूफान और बारिश को देखते हुए येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। मौसम विभाग की माने तो अगले 24 घंटे के दौरान बिहार, झारखंड और पूर्वी यूपी में तेज बारिश के साथ ओले गिरने की आशंका है। मौसम विभाग के अनुसार मध्य और पूर्वी भारत में आने वाले कुछ दिनों के दौरान गर्ज के साथ हल्की से मध्यम वर्षा की संभावना है। बिहार, झारखंड, यूपी, मध्य प्रदेश में अगले 24 घंटे के दौरान हल्की से मध्यम के साथ बारिश और ओलावृष्टि की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार 5 से 6 मार्च के दौरान ओडिशा में भारी बारिश की आशंका है। दक्षिण पश्चिमी और पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी झमाझम बारिश होने वाली है। इससे पहले अगले 24 घंटे के दौरान छत्तीसगढ़, ओडिशा, मराठवाड़ा और महाराष्ट्र में मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। महाराष्ट्र, विदर्भ के कई क्षेत्रों में बेमौसम बारिश और ओले गिरने से कपास की फसल को भी काफी नुकसान पहुंच सकता है। वहीं मौसम विभाग की माने तो हिमाचल प्रदेश के साथ ही अंबाला हिसार, अंबाला चंडीगढ़ नेशनल हाईवे के कई हिस्सों में भी लगातार बारिश का दौर शुरू हो जाएगा, जिसे देखते हुए चेतावनी जारी की गई है।
mausam vibhag की माने तो आने वाले तीन दिनों तक लगातार मौसम ऐसे ही बदला रहेगा। बात करें कौन कौन से राज्यों में चेतावनी है तो इस वीडियो में आपको उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, बिहार, झारखंड समेत तमाम राज्यों के एक एक जिले की जानकारी देंगे, तो लास्ट तक वीडियो को देखिएगा। राजस्थान में बिजली गिरने की चेतावनी, टोंक में भी चार लोग झुलसे, जयपुर में छाए बादल। राजस्थान के कई हिस्सों में दोस्तों लगातार मौसम बदला हुआ है। बिजली गिरने से पति पत्नी सहित तीन लोगों की मौत भी हो चुकी है। राजस्थान के अलग अलग शहरों में बारिश ओलावृष्टि का दौर शुरू हो गया है। तेज हवा के साथ टोंक, सवाई माधोपुर में सुबह से ही रुक रुक कर बारिश हो रही। इन जिलों में अलग अलग हुए बिजली गिरने के हादसों में तीन लोगों की मौत हो गई, जबकि चार लोग झुलस गए हैं। यहाँ अब चल रही हवा से भी तापमान में गिरावट आई है। राजस्थान में इस सिस्टम के चलते पिछहत्तर फीसदी एरिया में बारिश और कहीं कहीं तेज बारिश के साथ जबरदस्त ओलावृष्टि भी हो सकती। आज बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, हनुमानगढ़, जैसलमेर और श्रीगंगानगर में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 5 मार्च को करौली, झुंझुनू, धौलपुर, दौसा, भरतपुर और अलवर के अंदर कई हिस्सों में अलर्ट जारी किया गया है। अगर बात करें मध्य प्रदेश के मौसम की तो मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में लगातार बारिश का दौर जारी रहेगा। मार्च की शुरुआत ओले बारिश के साथ हुई है। अगले तीन दिन मौसम ऐसा ही बदला रहेगा। साथ ही ग्वालियर, उज्जैन समेत 22 जिलों में ओले और बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, जबकि भोपाल सहित सात जिलों में गरज चमक के साथ बारिश होने का अनुमान है। mausam vibhag ने किसानों के लिए भी एडवाइजरी जारी की है। बारिश और ओले से खेतों में खड़ी गेहूं, चना आदि की फसलों को नुकसान हो सकता है। वहीं खलियान में रखी गई फसलें भी खराब हो सकती हैं। फरवरी के पूरे महीने ही मध्य प्रदेश में मौसम बदलता रहा। रात में तेज ठंड, दिन में गर्मी तो कभी आंधी बारिश ओले देखने को मिले। कुछ जिलों में तो 10 साल का सबसे घना कोहरा भी रहा। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार पश्चिम विक्षोभ ईरान के आसपास चक्रवाती परिसंचरण के रूप में एक्टिव हो चुका है। इसके असर से दक्षिण पश्चिमी हवाओं के साथ अरब सागर से नमी आ रही है। 5 मार्च को उज्जैन, आगर मालवा, बुरहानपुर, हरदा, बैतूल, नर्मदापुरम, छिंदवाड़ा, शाजापुर, नरसिंहपुर, दमोह सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, गुना, शिवपुर, शिवपुरी, ग्वालियर, दतिया, मुरैना, भिंड, निवाड़ी में ओले गिर सकते हैं। वहीं खरगोन, खंडवा, देवास, भोपाल, रायसेन, विदिशा, अशोकनगर में गरज चमक के साथ बारिश होने का अनुमान है। इस दिन इंदौर, धार, बड़वानी, अलीराजपुर, झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, सीहोर, पन्ना, कटनी, सतना, मैहर, उमरिया, जबलपुर, ढीढोरी, मंडला, सिवनी के कई हिस्सों में बारिश के साथ आंधी तूफान का अनुमान है। वहीं 5 और 6 मार्च को मध्य प्रदेश के उज्जैन, आगरमालवा, शाजापुर, बुरहानपुर, सिवाड़ा, सिवनी, नरसिंहपुर, निवाड़ी, टीकमगढ़, शिवपुरी, गुना, सतना, मऊगंज में बारिश के साथ ओले गिरने का अनुमान है। mausam vibhag ने 5 और 6 मार्च को लगातार यहां पर बारिश और ओले गिरने की जो आशंका है वह जाहिर की है और किसानों को भी यहां पर सावधान रहने के लिए कहा गया है। भारतीय mausam vibhag की माने तो अगले तीन दिनों तक लगातार यहां मौसम बदलेगा। अगर बात करें यूपी के मौसम की तो यूपी के कई हिस्सों में आज और कल बारिश का दौर शुरू हो जाएगा। यूपी में बेमौसम बारिश की वजह से अमरोहा, बागपत, बिजनौर, मेरठ, मुरादाबाद, रामपुर, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, सिद्धार्थनगर, आगरा, बुलंदशहर, बरेली, बदायूं, अलीगढ़, फिरोजाबाद, एटा, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, गाजीपुर, गाजियाबाद, मथुरा, संभल, कासगंज, हाथरस के कई हिस्सों में बारिश होगी, जबकि 5 मार्च को उत्तर प्रदेश के जालौन, हाथरस, हरदोई, हापुड़, हमीरपुर, गोरखपुर, झांसी, गोंडा, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, फिरोजाबाद, देवरिया, चित्रकूट, इटावा, फर्रुखाबाद, फतेहपुर, बुलंदशहर, हरदोई, बलरामपुर, बदायूं, बागपत, अलीगढ़, अंबेडकर नगर और आगरा में 30 से 40 किमी प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी तूफान और बारिश की आशंका है। वहीं पंजाब, हरियाणा, दिल्ली की बात करें तो mausam vibhag ने हरियाणा के कई इलाकों में बारिश को लेकर चेतावनी जारी की है। हरियाणा के चंडीगढ़, अमृतसर, जालंधर, पंजाब के जालंधर, वहीं लुधियाना, मोहाली, अंबाला, हिसार, करनाल, पानीपत, रोहतक, गुरुग्राम, शिमला, धर्मशाला समेत पंजाब, हरियाणा और हिमाचल के इन जिलों में अगले तीन दिनों तक बारिश की चेतावनी जारी की गई है। उत्तर भारत में नए पश्चिमी विक्षोभ की वजह से लगातार मौसम बदलता हुआ नजर आ रहा है, जिसे देखते हुए mausam vibhag ने येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं महाराष्ट्र, गुजरात, कोंकण, गोवा के कई इलाकों में भी अगले तीन दिनों तक लगातार मौसम परिवर्तित होगा और कई इलाकों में आंधी तूफान के साथ बारिश की जो चेतावनी है वह भारतीय mausam vibhag ने जताई है। mausam vibhag की माने तो लगातार मौसम में यह बड़ा परिवर्तन जारी रह सकता है। तो दोस्तों, आज के मौसम समाचार की वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम मौसम समाचार अपने मोबाइल पर फ्री में पाने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ वीडियो को लाइक करना ना भूले। धन्यवाद।